Hello and welcome guys, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका चैनल के इस नए वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं टॉप ट्रांसफर टारगेट जो कि आपकी टीम के हो सकते हैं इस जनवरी और अगले समर में। तो यहाँ पे देखिए टॉप 4 टीम्स जिसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं वो हैं Manchester united, Liverpool, Chelsea और Barcelona, क्योंकि इनके बारे में बहुत रिक्वेस्ट आई थी। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे Manchester united की, क्योंकि यहाँ पे देखिए इंजरी क्राइसिस है एक तरह से, क्योंकि उनके जो मेन खिलाड़ी पॉल पोग्बा, मैकटोमिने और रैशफोर्ड जो हैं इस वक्त हैं इंजर्ड। तो यहाँ पे उन्हें चाहिए बहुत ही बड़ी साइनिंग्स अपने मिडफील्ड और अटैक को कवर करने के लिए। फिलहाल देखिए एशली यंग जो हैं रिसेंटली ज्वाइन कर चुके हैं इंटर को। वहीं जेसी लिंगार्ड जो आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं कई टाइम से, तो उन्होंने भी नए एजेंट को साइन कर लिया है जो कि है एजेंट रायोला, जो कि बहुत ही पॉपुलर एक एजेंट है फुटबॉल जगत में, क्योंकि वो है एजेंट पॉल पोग्बा और डीलिक जैसे खिलाड़ियों के। तो मेरे हिसाब से वो देखिए जनवरी नहीं तो वो समर में ज़रूर लीव करेंगे Manchester united को किसी और टीम के लिए, और जिसमें सबसे बड़ा नाम आ रहा है एसी मिलान, रोमा, नेपोली और इंटर का। वहीं Manchester united जो है पिछला मुकाबला भी अपना हार चुकी है 2-0 से बर्नली के खिलाफ। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशन लगाई जा रही है कि अभी उन्हें 6-7 दिनों में नई साइनिंग कर लेनी चाहिए। और सबसे बड़ा नाम जो आ रहा है वो है bruno fernandes का। स्पोर्टिंग लिस्बन का ये खिलाड़ी जो है देखिए अभी तक ज्वाइन करना चाहता है Manchester united को, और पर्सनल टर्म्स जो हैं वो ऑलरेडी ओके हो चुके हैं दोनों ही क्लब्स और खिलाड़ी के बीच में। लेकिन यहाँ पे फीस जो है उसमें थोड़ी सी सेटिस्फैक्शन नहीं हो रही है स्पोर्टिंग लिस्बन की ओर से। Manchester united की अगर हम बात करें तो उन्होंने 40 मिलियन पाउंड्स का पहला ऑफर रखा था, लेकिन वो स्पोर्टिंग को पसंद नहीं आया। सो वो चाहते हैं कि Manchester united जो है 55 मिलियन प्लस एड ऑन पे करे bruno fernandes जैसे क्रिएटिव मिडफील्डर के लिए। तो यहाँ पे देखिए उनकी कीमत लगभग 60 मिलियन पाउंड्स तक नजर आ रही है। तो यहाँ पे एड वुडवर्ड को ये चाहिए कि वो जल्द से जल्द इस खिलाड़ी को साइन कर लें, क्योंकि समर में देखिए वो ऑलरेडी लीव कर जाएंगे स्पोर्टिंग लिस्बन को, और यहाँ पे और भी कई टीम्स आ जाएंगी उनकी साइनिंग के लिए। लेकिन अगर किसी वजह से वो मिस कर जाते हैं bruno fernandes को, तो वो प्लान बी की ओर रुख कर सकते हैं, जहां पे वो जैक ग्रिलिश, जेम्स मेडिसन या फिर मार्कस लरेंटे में से किसी एक को साइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं अटैकिंग ऑप्शन की जो Manchester united साइन कर सकता है इस जनवरी ट्रांसफर विंडो में। सो फिलहाल वो देखिए ऑलरेडी मिस कर चुके हैं हॉलैंड को, और यहाँ पे उनके नए टारगेट हो सकते हैं मोजा डेम्बले, क्योंकि देखिए जो करंट उनके पास स्क्वाड है उसमें अभी भी यंग है मेजन ग्रीनवुड और एंथनी मार्शियल जो है इतने ज़्यादा स्कोर नहीं कर रहे। तो यहाँ पे सबसे बड़ा ट्रांसफर टारगेट जो उनके लिए अटैकिंग में वो है मोजा डेम्बले, क्योंकि लियोन के जो खिलाड़ी हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है ईपीएल के मामले में, क्योंकि ऑलरेडी वो फुलहम की ओर से खेल चुके हैं। इसके अलावा देखिए अगर मोजा डेम्बले नहीं ज्वाइन करते फिलहाल, तो वो शॉर्ट टर्म प्लान्स की ओर भी रुख कर सकते हैं, जिसमें सबसे बड़ा नाम जो है वो आ रहा है एडिनसन cavani, जो कि वो लोन पे साइन कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए और भी खिलाड़ी हैं जो एज्ड हैं काफ़ी, लेकिन वो लोन साइनिंग कर सकते हैं, जिसमें से देखिए मारियो मैनजुकिच और कार्लोस तेवेज रिसेंट जो हैं वो साइन कर सकते हैं Manchester united को लोन साइनिंग पर।
सो दोस्तों बढ़ते हैं liverpool की ओर, जिन्होंने जनवरी में ऑलरेडी साइन कर लिया है minamino को और वो नहीं चाहते कि और कोई नई साइनिंग करें वो जनवरी में। फिलहाल देखिए शाचीरी जो हैं वो चाहते हैं कि उन्हें रेगुलर प्लेइंग टाइम मिले और उन्हें एक तरह से लोन ऑफर्स भी आए थे दो टीम्स की ओर से, और वो थी एसी मिलान और सेविया की ओर से। लेकिन जो liverpool है उन्होंने मना कर दिया कि अभी वो लोन में नहीं भेजना चाहते शाचीरी को। लेकिन समर में देखिए उनकी आस्किंग प्राइस जो है वो कर दी है उन्होंने फिक्स्ड, और वो है 25 मिलियन पाउंड्स। इसके अलावा एक बहुत बड़ा हैशटैग जो ट्रेंडिंग कर रहा था ट्विटर पे और वो था एम्बापे 2020, और फैंस जो थे liverpool के ये मान रहे थे कि देखिए liverpool साइन कर लेगा एम्बापे को 2020 समर में, लेकिन देखिए ऐसा पॉसिबल होता नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि एम्बापे ने साफ तौर पे ये कह दिया है कि उनका ड्रीम है real madrid की ओर से खेलना और वो जिनेदिन ज़िदान की कोचिंग के अंडर भी खेलना चाहते हैं। तो यहाँ पे उस समर में liverpool को तो नहीं लेकिन real madrid को ज्वाइन करते नजर आ रहे हैं। लेकिन एम्बापे के अलावा भी बहुत ज़्यादा ट्रांसफर टारगेट हैं liverpool को ज्वाइन करने के लिए समर में। तो यहाँ पे सबसे बड़ा नाम जो है वो आ रहा है काय हैवर्ट्स का, जो कि उनको ज्वाइन कर सकते हैं 107 मिलियन पाउंड्स में बायर लेवरकुसेन की ओर से। इसके अलावा देखिए Jack Grealish, Timo Werner, Sandro Tonali और सोमारी जैसे खिलाड़ी भी समर में ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं Chelsea की ओर। तो यहाँ पे Chelsea का लास्ट मैच जो था वो ड्रॉ हुआ है arsenal के खिलाफ, लेकिन वो एक तरह से उन्हें हार ही लग रहा होगा जैसे कि उनके खिलाड़ी बोल रहे हैं, क्योंकि 10 खिलाड़ियों के खिलाफ खेल रहे थे वो arsenal के। तो यहाँ पे वो चाहते थे कि वो मैच जीतें, लेकिन यहाँ पे ड्रॉ हुआ वो मैच और उसके बाद काफ़ी स्पेकुलेशन आ रही है कि उन्हें एक नया अटैकर जो है वो साइन कर लेना चाहिए। तो सबसे बड़ा नाम जो है वो आ रहा है एडिनसन cavani का, जिसको वो लोन पे साइन कर सकते हैं 18 महीने के। वहीं यंग ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो टीमो वर्नर और प्योटक का नाम सबसे ऊपर आ रहा है। इसके अलावा देखिए मोजा डेम्बले जो हैं प्रेफर कर सकते हैं वो, लेकिन यहाँ पे लियोन के प्रेसिडेंट ने ये भी साफ तौर पे कहा है कि मोजा डेम्बले जो हैं सेल के लिए नहीं है, तो शायद वो वर्नर, पियोटिक और cavani में से किसी एक को साइन करें। वहीं गोलकीपिंग डिपार्टमेंट में भी देखिए कैपा जो है बिलो पार काम कर रहे हैं और इतनी एक्सपेक्टेशन थी उनके इतने महंगे खिलाड़ी होने के चलते, तो यहाँ पे उन पे वो खरे नहीं उतर पा रहे हैं। तो यहाँ पे Chelsea का डिपार्टमेंट जो है वो बर्नली के गोलकीपर निक पोप की ओर निगाहें जमाए रखे हैं, क्योंकि वो उन्हें चाहता है कि वो साइन करें और एक तरह से प्रेशर पुट अप करें कैपा का। इसके अलावा देखिए डिपार्चर लिस्ट में देखिए विक्टर मोजेस जो हैं वो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं इंटर को ऑन लोन। वहीं देखिए ओलिविये जिरूड जो हैं वो भी इंटर को ज्वाइन कर सकते हैं जनवरी में। सो फाइनली दोस्तों अब हम बात करेंगे एफसी Barcelona की। तो उनकी ओर से जीन क्लेयर टोडिबो और कार्लेस एलेनिया जो हैं वो ज्वाइन कर चुके हैं ऑन लोन शाल्के नोफिया और रियाल बेटिस को। इसके अलावा इवान रैकिटिच की अभी भी ट्रांसफर पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है क्योंकि कोई सॉलिड एविडेंस नहीं आया है, लेकिन अगर वो ज्वाइन करेंगे तो juventus, सेविया, PSG और इंटर में से किसी एक को। अब बढ़ते हैं सुआरेज की ओर। तो यहाँ पे सुआरेज करंटली इंजर्ड हैं और अभी तक वो वापसी नहीं कर पाएंगे सीजन के एंड तक। तो यहाँ पे बार्सिलोना को चाहिए एक स्ट्राइकर जो कि उनकी भूमिका निभा सके। तो यहाँ पे सबसे बड़ा नाम जो आ रहा है वो है वेलेंसिया के अटैकर रोड्रिगो मोरेनो का, जो कि हैं 28 साल के, तो उन्हें भी साइन कर सकती है बार्सिलोना।
इसके अलावा देखिए लोन मूव के लिए यहाँ पे एज खिलाड़ी जो आ रहे हैं वो हैं एडिनसन cavani और ओबामेयांग। ओबामेयांग की अगर हम बात करें तो मुंडो डिपोर्टिवो की ओर से देखिए वो ओके कह चुके हैं बार्सिलोना के लोन मूव के लिए, लेकिन वो काफ़ी टफ होगा क्योंकि arsenal नहीं चाहेगी कि देखिए उनका एक मेन स्ट्राइकर जो है वो एक तरह से बीच में सीजन को छोड़ के किसी और टीम को ज्वाइन करे। वही समर की अगर हम बात करें तो बार्सिलोना जो है suarez का परमानेंट रिप्लेसमेंट की भी तलाश कर रहा है। तो यहाँ पे सबसे बड़े नाम जो आ रहे हैं वो हैं लाउटारो मार्टिनेज, जो कि बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं और अर्जेंटीना और इंटर मिलान की ओर से काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं टीमो बर्नर जो हैं वो भी जर्मन खिलाड़ी हैं, तो वो भी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं फिलहाल जर्मन लीग में। लेकिन इसके अलावा सबसे बड़ा नाम जो है लिस्ट में जुड़ा है वो है हैरी केन का, जो कि ज्वाइन कर सकते हैं समर में बार्सिलोना को। तो दोस्तों ये थी वीडियो ट्रांसफर स्पेकुलेशन और रूमर्स के रिलेटेड कि कौन से खिलाड़ी जो हैं ज्वाइन कर सकते हैं इन चार टीम्स को। बाकी की जो टीम्स हैं उनकी भी वीडियो आ जाएगी और तब तक के लिए देखते रहें और सपोर्ट करते रहें FreeKick Singh.